कई बार जब आप अपना आधार कार्ड डाउनलोड करते होंगे तो आप अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड करते होंगे, उसे डालने के बाद आप अपना आधार कार्ड डाउनलोड कर लेते होंगे। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि अपने मोबाइल नंबर पर आपने ओटीपी तो सेंड कर दिया है, लेकिन ओटीपी किस नंबर पर गया है ये आपको पता नहीं होता है। आपको यहाँ भी नहीं पता होता है कि आपके आधार कार्ड नंबर में कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है और आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक भी है या नहीं। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है या नहीं, और अगर लिंक है तो कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है। वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तो आप समझ जाएंगे। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को कीजिएगा लाइक। अगर आपके मन में फिर भी कोई सवाल रह जाता है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आप सीखना चाहते हैं हर बार कुछ नया तो जुड़िए हमारे साथ, चैनल कीजिए सब्सक्राइब। नमस्कार दोस्तों, मैं इसके आपके साथ, चलिए शुरू करते हैं। आपको अपने मोबाइल का क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है, उसमें आपको टाइप करना है U I D A I, या आप आधार कार्ड लिखकर भी सर्च कर सकते हैं। इतना लिखने के बाद आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। इसका लिंक मैं वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, आप वहां से भी सीधे जा सकते हैं। स्क्रॉल करके आप नीचे आएंगे तो आपको यहां पर लिखा हुआ दिखेगा आधार सर्विस। इसमें एक पहले नंबर पर ऑप्शन है वेरीफाई एन आधार नंबर, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने आपका 12 अंकों का आधार नंबर मांगा जाएगा, आपको उसे फिल करना है। उसके बाद में आपके सामने एक नीचे कैप्चा नज़र आएगा, आपको उसे कैप्चा कोड को वैसा का वैसा ही फिल करना है। उसके बाद में प्रोसेस टू वेरीफाई करना है। चलिए हम, हम ये सब कर लेते हैं। जैसा कि हमने हमारा आधार कार्ड नंबर और कैप्चा फिल कर दिया, हम प्रोसेस टू वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपका आधार कार्ड नंबर दिखाई दे रहा है। इसमें आपको चौथे नंबर पर ऑप्शन दिखाई दे रहा है मोबाइल नंबर। आखिरी के 3 डिजिट आपको दिखाई देंगे, शुरू के अंक आपको दिखाई नहीं देंगे। वो सिक्योरिटी रीज़न के कारण मोबाइल नंबर सभी का दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन आखिरी के 3 अंकों से आप पता कर सकते हैं कि आपका कौन सा मोबाइल नंबर आधार कार्ड के साथ लिंक है। इसमें आपको एज बैंड भी दिखाई दे रहा है, जेंडर दिखाई दे रहा है, स्टेट कौन सा स्टेट है आपको वो भी दिखाई दे रहा है, और आपका मोबाइल नंबर। 3 अंकों से भी आप पता कर सकते हैं कि आपका कौन सा आधार कार्ड से आपका मोबाइल नंबर लिंक है। ये तो ये छोटी सी एक जानकारी थी जिसे मैंने सोचा अपने व्यूवर्स को बता दूं। तो अगर आपको video पसंद आ गया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।